व्यवसायी पर पुलिस ने कराई जानलेवा हमले का एफआईआर, व्यापारी का पुलिस पर पिटाई का आरोप। शेखपुरा शेखपुरा जिले के बरबीघा के रिलायंस ट्रेंड मॉल के पास शुक्रवार की शाम एक गुमटी में गांजा होने की सूचना पर शेखपुरा पुलिस की टेक्निकल टीम पहुंची थी। सभी लोग सादा ड्रेस में थे। छापेमारी कर रहे गुमटी का दुकानदार भासो सिंह दुकान में नहीं था। इसी बीच वहीं सड़क पर खड़े शेखपुरा रोड निवासी ट्रक व्यापारी बाबूलाल के साथ पुलिस की झड़प हो गई। पुलिस के सिविल ड्रेस में होने की वजह से उसकी पहचान नहीं हो सकी। इस मामले में पुलिस ने व्यवसायी बाबूलाल और उनके पुत्र समरजीत को शुक्रवार की शाम में ही गिरफ्तार कर ले गई थी। बाद में बरबीघा थाना पहुंचाया गया। व्यापारी पर पुलिस के द्वारा जानलेवा हमला करने, सरकारी काम में बाधा डालने सहित कई गंभीर आरोप लगाए गए हैं। दोनों को कोर्ट में प्रस्तुत किया गया। उधर व्यापारी बाबूलाल को कोर्ट में जब उनको प्रस्तुत किया गया तो पुलिस के द्वारा थर्ड डिग्री टॉर्चर लिए जाने की जानकारी दी गई और इलाज करने का निवेदन किया गया, जिसके बाद बाबूलाल को इलाज के लिए बरबीघा रेफरल अस्पताल भेजा गया। रेफरल अस्पताल में बाबूलाल का इलाज किया गया। उसकी स्थिति गंभीर देखते हुए चिकित्सक डॉक्टर साकेत कुमार ने पावापुरी मेडिकल अस्पताल के लिए रेफर कर दिया। बताया गया कि तीन बार बाबूलाल का ब्रेन हेमरेज पहले हो चुका है और उसकी स्थिति गंभीर है। उधर बाबूलाल के द्वारा अस्पताल में अपने जख्म दिखाए गए। कमर के नीचे पिछले भाग में पुलिस के बर्बरता के निशान दिखाई पड़ रहे थे। बाबूलाल ने कहा कि चार घंटे तक एक दर्जन लोगों के द्वारा लाठिया से उनकी बेरहमी से पिटाई की गई। उधर एक व्यापारी के साथ पुलिस की टेक्निकल टीम के द्वारा मारपीट की घटना से लोगों में नाराजगी है। लोग पुलिस अधीक्षक कार्तिकेय शर्मा से इस मामले में इंसाफ की मांग भी कर रहे हैं। बाबूलाल की पत्नी के द्वारा भी पुलिस को एक आवेदन दिया गया है, जिसमें इंसाफ की मांग की गई है। कहा गया है कि एक व्यापारी के साथ पुलिस के द्वारा मारपीट की गई है, झूठे मुकदमे में फंसाया गया। इसका सीसीटीवी फुटेज भी उपलब्ध है। वहीं बरबीघा पुलिस इंस्पेक्टर सुनील दत्त ने मोबाइल पर बताया कि पुलिस पर हमला करने में प्राथमिकी दर्ज कर दोनों पिता पुत्र को गिरफ्तार किया गया है। उनके साथ पुलिस के द्वारा कोई मारपीट नहीं की गई है।
के साथ?
हम वहाँ बोलेरो के लिए बना रहे थे, गाड़ी लगल था गुमती पर पता नहीं चार गो आदमी कुछ कुछ कर रहे थे। वो पूछा तुम ही दुकानदार है? हम कहे नहीं सर हम दुकानदार नहीं। तो काहे जा है? तो कहे कि ग्राहक है गाड़ी बना रहे हैं। इसी क्रम में हमको दो लपड़ दे दिए। तो इसी में मान लिया हम भी हाथ छोड़ दिए।
अच्छा आपको नहीं पता था कि वो लोग कौन है?
नहीं हमको कोई पता सिविल ड्रेस में थे। हमको कुछ अता पता नहीं वर्दी में नहीं कोई थे।
अच्छा कोई वर्दी उर्दी में नहीं थे? पुलिस की गाड़ी थी वहाँ पे?
नहीं वहाँ पर नहीं गाड़ी थी।
पुलिस की गाड़ी भी नहीं थी।
आगे था लेकिन पता हमको नहीं था कि पुलिस की गाड़ी उड़ी है।
बाद में आपको मालूम हुआ कि लोग पुलिस के लोग थे।
बाद में दो गो वर्दी वाला कनेस आदमी बाद में आए।
अच्छा अच्छा।
बहुत बाद में।
तो उसके बाद आपको उठा कर लेके चले गए?
उठा के हमारा लड़का बचाव करने के लिए आया तो लड़कों के लेने चल गए। और वहाँ ले जाके चार घंटा तक के पीटे।
एसपी आवास पर।
अच्छा अच्छा।
पीटने वाला कौन था जो यहाँ से उठा के ले गए थे
उठा के ले गया वो तो आदमी छः था, उसमें एक आदमी हमको कुछ नहीं किया, पाँच आदमी वो और पाँच छः आदमी और वहाँ का भी पीटा।
कितना देर तक आपके साथ पिटाई हुआ?
अब ये जान लीजिए साढ़े तीन बजे यहाँ से उठाया, जाने में जितना लगा, यहाँ बरबीघा में डिपूट किए, वो पता होगा कि कखने हमको ला के यहाँ छोड़े।
आपको कुछ पता नहीं है?
नहीं, टाइम हमरे यहाँ कोई मोबाइल नहीं था, घर ही नहीं था तो हमको क्या टाइम पता रहेगा। हमको ये टाइम पता था वहाँ पर जो घटना हुआ वो लगभग साढ़े तीन बजे हुआ।
किस चीज़ से पिटाई की गई है आपके साथ?
लाठी डंडा से पिटाई की गई है, लप्पड़ थप्पड़ जूता मुँह में डाला गया है, जूता भी डाला गया है।
कहाँ कहाँ? मुँह में जूता डाला गया है। और आप आप विरोध नहीं किए कुछ?
विरोध किए तो वहाँ पर दस आदमी भीड़ जुड़, तीन वो बच्चा था, वो स्टंट लगा हुआ है मेरा बड़ा बच्चा को, उसको भी मारा पीठ में, जिसको स्टंट लगा हुआ है उसका रिपोर्ट है हार्ट का, वो उसको कतनो कहे कि उसको कम से कम नहीं छुइए, उसका दुइये गो एओर्टा है, तीन एओर्टा में दुइये एओर्टा है, आप समझ रहे होंगे, डॉक्टर हैं तो समझ रहे हैं एओर्टा क्या चीज़ होता है, दुइये एओर्टा है ये है, उसको कितना परेशानी ज़िंदगी जीने में हो रहा है, हमको कितना कष्ट हो रहा होगा, वो कोई अंदाज़ा नहीं लगा सकता, वो एक बापे लगा सकता है अंदाज़ा।
आपके सामने में हृदय के मरीज़ बेटा को पीटा गया है ना?
पीटा गया।
जी जी।
शुक्रिया है, खड़ा हो जाते हैं उनका विधि का मैंने, नहीं तो हमको तो जो रूप में मार रहा था मरिए जाते, हम तो बेहोश हो जाते थे दो बार, उसके बाद वो उठा उठा के मारा, का, कहता था हाँ कहा नाटक कर।
मैंने बेहोश होने के बाद भी पूरा मामला।
एसपी साहब बुलाए, हम ये बात कहे कि हम पर लपड़ चला तब हम अथी किए, लेकिन उस पर वो हमारी बात को नहीं सुने, वो अपना पुलिस को सुने, मेरी बात को सुना नहीं गया, एक तरफा वो अपना अपना काम किए।